स्वागत है आपका अपने चैनल Pharmacy Gyan में। मैं रोजाना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करता हूं जो कई बार आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। उन्हीं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में आज मैं आपको बताऊंगा powders के बारे में, जिसमें मैं आपको powders से जुड़े तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा जो पहले के एग्जाम में आ चुके हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको powder के डेफिनेशन और क्लासिफिकेशन के साथ-साथ double wrapping of powder और powder के एडवांटेजेस और disadvantages की पूरी जानकारी दूंगा, इसीलिए पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखें। और अगर अभी आपने अपने चैनल Pharmacy Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि फार्मेसी एजुकेशन से जुड़ी हर अपडेट आपको मिलती रहे। तो आइए शुरुआत करते हैं powder के डेफिनेशन और क्लासिफिकेशन से। Powder solid dosage form का एक रूप है जिसमें महीन बारीक सब्सटेंसेस मिक्सचर के रूप में रहते हैं। इनका इस्तेमाल इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरीकों से किया जाता है। आइए अब बात करते हैं इसके क्लासिफिकेशन की। Powder को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है जो इस प्रकार है। पहला इंटरनल यूज, दूसरा एक्सटर्नल यूज और तीसरा स्पेशल यूज। Powder का इंटरनल यूज आगे चल के दो और भागों में बढ़ जाता है जो इस प्रकार है, डिवाइडेड powders और बल्क powders. सिंगल डोज वाले powder को डिवाइडेड powder कहा जाता है जो सेलोफेन, मेटेलिक फॉइल और पेपर में लपेटकर पेशेंट को दिए जाते हैं। इनके चार प्रकार होते हैं जो इस प्रकार है: simple powders, compound powders, sachets, tablet triturate या मॉल्डेड टैबलेट। वहीं दूसरी ओर बल्क powder वैसे powder को कहा जाता है जो एक्यूरेसी और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए मेजरिंग डिवाइस जैसे कि टीस्पून, कप या इंसफ्लेटर की मदद से पेशेंट को दी जाती है। अब बात करते हैं एक्सटर्नल यूज वाले powder के बारे में। एक्सटर्नल यूज वाले powder चार प्रकार के होते हैं जो इस प्रकार है। पहला डस्टिंग powder, दूसरा डेंटिफाइस, तीसरा इंसफ्लेशन और चौथा स्नफ। Powder के अंतिम प्रकार स्पेशल यूज के अंतर्गत एक्सटेंटिक मिक्सचर, इवरवेस्केंट ग्रेन्यूल तथा रिकंस्टिट्यूटेड powder आते हैं। चलिए अब जानते हैं कि double wrapping of powder क्या है और इसकी जरूरत क्यों पड़ती है। जब powder को दो पेपर की मदद से कवर किया जाता है तो इसे डबल रैपिंग powder कहते हैं। इस प्रकार रैपिंग के अंदर वाला पेपर वैक्सी होता है और बाहर वाला पेपर ऑर्डिनरी पेपर होता है। वैक्स वाले पेपर को ऑर्डिनरी पेपर से स्लाइटली कट किया जाता है। डबल रैपिंग करना इसीलिए जरूरी होता है ताकि इसमें मौजूद वोलेटाइल नेचर वाले ड्रग्स जैसे कि menthol, thymol, citric acid, pepsin, कैम्फोर ईटीसी वेपराइज ना हो जाए। आइए अब बात करते हैं powder के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में। शुरुआत करते हैं एडवांटेजेस के पहले पॉइंट से। powder को प्रिस्क्राइब करना बहुत ही कन्वीनियंट होता है, साथ ही साथ इसको कंपाउंड और एडमिनिस्टर करना भी आसान है। powder का दूसरा एडवांटेजेस यह है कि यह लिक्विड के मुकाबले ज़्यादा स्टेबल होता है। powder को निगलना आसान होता है, साथ ही इसके लार्ज क्वांटिटी को फूड और ड्रिंक के साथ लेना आसान होता है। powder हर डोज में एक्यूरेसी प्रदान करता है। चूँकि powder में मॉइस्चर नहीं होता, जिसके कारण इनके इंग्रेडिएंट में केमिकल रिएक्शन होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। चूँकि powder बहुत ही फाइन स्टेट में मौजूद रहता है, जिसके कारण इसका डिसोल्यूशन और एब्जॉर्प्शन बहुत तेज होता है। लिक्विड के मुकाबले powder के केस में इनकम्पैटिबिलिटी बहुत कम होती है। लिक्विड के मुकाबले powder को कैरी करना ज़्यादा आसान है। यह फूड या ड्रिंक के साथ बल्क क्वांटिटी में लिए जा सकते हैं। यह एक सस्ता dosage form होने के कारण इनके प्रोडक्शन में लार्ज नंबर ऑफ मशीनरी या स्पेशल टेक्निक की जरूरत नहीं पड़ती। आइए अब बात करते हैं इसके disadvantages के बारे में। कुछ ड्रग जैसे एटमॉस्फेरिक कंडीशन जैसे एयर मॉइस्चर और लाइट में सेंसिटिव होते हैं, इसीलिए इनको powder के फॉर्म में तैयार करना सूटेबल नहीं होता। ऐसे ड्रग्स जो बिटर, नॉसियस, कोरोसिव या अनप्लेटेबल होते हैं, उनको powder के फॉर्म में तैयार करना स्टेबल नहीं होता। powder के मैन्युफैक्चरिंग में मिलिंग, सीविंग, मिक्सिंग, ड्राइंग जैसी इत्यादि ऑपरेशन होते हैं, जिसमें बहुत समय लग जाता है। जब powder में वोलेटाइल, डेलिक्वेंट, हाइड्रोस्कोपिक या ऑक्सीजन सेंसिटिव सब्सटेंस होते हैं तो इसे मैनेज करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी powder के बारे में जो आपके Pharmaceutics-II सब्जेक्ट्स के अंतर्गत आता है। मैंने कोशिश की है पूरी जानकारी देने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें। आपके एक लाइक से मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें और सुझाव कमेंट में देना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।